हेलो फ्रेंड्स, मैं राहुल रंजन STUDY INDIA ADDA के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत से स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे कि यहाँ पे रेलवे का जो एग्जाम हुआ था दोस्तों, प्रीवियस जो एग्जाम हुआ था रेलवे ग्रुप डी का, तो रेलवे ग्रुप डी का बोर्ड वाइज क्या कट ऑफ गया था, उसका ऑफिशियल डाटा क्या था। तो दोस्तों, मैं सभी जोन का आपका ऑफिशियल डाटा लेकर के आया हूँ, सभी बोर्ड का दोस्तों कि कौन किस बोर्ड में ग्रुप डी का कितना कट ऑफ गया था। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को सही स्पष्टीकरण आपको समझ में आ सके दोस्तों कि क्या जो है कट ऑफ कट ऑफ गया था ग्रुप डी का और हम लोग को कितना लाना पड़ेगा नंबर, कितना स्कोर जो है अर्जित करना पड़ेगा। साथ ही साथ आपको ये भी इस वीडियो के माध्यम से पता चलेगा कि रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम एग्जाम जो होने वाला है वो कब होने वाला है। ठीक है, तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप लोगों को पता होगा ये एक एजुकेशनल चैनल है और यहाँ पर लगातार क्लासेस महत्वपूर्ण railway, NTPC, group D, SSC, JE, साथ ही साथ डीआरडीओ, एमटीएसएस सभी का क्लासेस चलते रहता है दोस्तों। तो और इसका क्लास का पीडीएफ भी आसानी से यहाँ से स्टूडेंट फ्री में STUDY INDIA ADDA dot com से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ से भी आप लोग इसको भी जरूर फॉलो कीजिएगा। वीडियो को सभी लोग लाइक शेयर जरूर करें। जो स्टूडेंट अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें, घंटे के बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि किस जोन का क्या कट ऑफ प्रीवियस गया था, उसी के अकॉर्डिंग आपको खुद एनालिसिस से समझ में आ जाएगा कि जो है इस वर्ष जो है क्या कट ऑफ जाने वाली है, कितना स्कोर करना पड़ेगा ताकि हम लोग पीईटी यानी फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में जो है शॉर्टलिस्ट हो सके, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के लिए शॉर्टलिस्ट हो सके। ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपको पता होगा कि इस वर्ष जो वैकेंसी आया है ग्रुप डी का वो आया है दोस्तों एक लाख प्लस वैकेंसी आया है, जो कि बहुत ही अच्छा वैकेंसी, इतना वैकेंसी कभी नहीं आता है था। ठीक है, तो इस वैकेंसी में थोड़ा cut off on and average ही जाने वाला है दोस्तों। प्रीवियस कट ऑफ मैं दिखा रहा हूं और ये प्रीवियस कट ऑफ जो है दो स्लैश दो हजार अठारह, जो कि दो हजार अठारह में एग्जाम जो हुआ था उसका मैं दिखा रहा हूं दोस्तों, और इसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि क्या कट ऑफ जाने वाली है। सभी जोन का हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों। मैं एक स्पेशल वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कराया था कि जो है किस जोन में कितना फॉर्म भरा है, कितना कंपटीशन था, वो इसका स्पेशल देख सकते हैं डाटा बना करके दोस्तों, डाटा स्पेशल जो है आप लोग के लिए प्रोवाइड कराया था, किस जोन का कितना जो है फॉर्म भराया है, कितना कंपटीशन था इस वर्ष का। तो इसका वीडियो देखने के लिए जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वो देख लीजिएगा। ठीक है, या फिर इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाकर के देख सकते हैं, सभी जोन का ये डाटा था। ठीक है दोस्तों, हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि वर्ष 2018 का जो एग्जाम हुआ था ग्रुप डी का, उसका सभी जोन का जो है कितना कट ऑफ गया था, जो है पीईटी के लिए शॉर्टलिस्ट स्टूडेंट हुए थे। इसी के अकॉर्डिंग आपको पता चल जाए कितना जो है इस वर्ष भी कट ऑफ जाने वाली है। और साथ में हम लोग लास्ट में देखेंगे कि ग्रुप डी का एग्जाम कब तक होने की उम्मीद है दोस्तों। देख सकते हैं, सबसे पहले देखते हैं सभी जो ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया गया है दोस्तों, ये है आरआरबी का महेंद्रू घाट पटना का है, ठीक है। और आपको एक चीज मैं क्लियर कर दूं कि पिछली बार जो एग्जाम हुआ था आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के तहत ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था दोस्तों, और इस वर्ष जो होने वाला है आरआरसी के तहत होने वाला है, रेलवे रिक्रूटमेंट सेल के तहत होने वाला है, ठीक है। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड और रेलवे रिक्रूटमेंट सेल दोनों बोर्ड जो है दोस्तों, दोनों का बोर्ड जो है अलग अलग है, ठीक है। तो हम लोग जो है प्रीवियस यहाँ पे देख रहे हैं कट ऑफ कितना कितना गया था बोर्ड वाइज, उसको सबसे पहले देखते हैं। आरआरबी का पटना का जोन है दोस्तों, जो कि जनरल का कट ऑफ गया था सतहत्तर पॉइंट देख सकते हैं जीरो जीरो थ्री इतना गया था दोस्तों, ऑन एन एवरेज सतहत्तर गया था। ओबीसी का बहत्तर पॉइंट फाइव गया था, एससी का इकसठ पॉइंट सिक्स एंड एसटी का अंठावन पॉइंट टू जीरो गया था। वही बात करते हैं एक्स सर्विसमैन का दोस्तों, जो कि चालीस पॉइंट वन और thirty point zero five and SC का तैंतीस पॉइंट जीरो फोर एंड एसटी का तीस पॉइंट नाइन फोर गया था। वही अगर दोस्तों सीए जो कि एक्ट अप्रेंटिस वाले जो होते हैं उन लोग का स्पेशल जो सीट रिजर्वेशन कोटा आता है, जो कि कट ऑफ बहुत कम जाता है दोस्तों, जो कि चालीस पॉइंट जीरो गया था जनरल का, ओबीसी का तीस पॉइंट थ्री एंड एससी का thirty point seven one and ST का थर्टी सेवन पॉइंट फोर गया था। ये है आरआरबी जोन का पटना। सभी जोन का मैं एनालिसिस करवा रहा हूं, बस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब आते हैं दोस्तों आरआरबी का मुंबई जोन। आरआरबी का मुंबई जोन में जनरल का गया था सड़सठ पॉइंट नाइन सिक्स, ओबीसी का तिरसठ पॉइंट जीरो एट, एससी का अंठावन पॉइंट एट गया था, एसटी का बावन पॉइंट फाइव गया था। वही बात करते हैं एक सर्विसमैन का तो चालीस पॉइंट वन गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट जीरो गया था, एससी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स गया था, जो कि ये सभी कैटेगरी वाइज है। एक्ट अप्रेंटिस वालों का देख सकते हैं चालीस पॉइंट जीरो गया था जनरल का, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री गया था एंड एससी का तीस पॉइंट थ्री फोर एंड एसटी का तीस पॉइंट सेवन गया था। ये है आरआरबी का Mumbai zone group D cut off previous. अब हम लोग देखते हैं अजमेर जोन का। अजमेर जोन में भी कुछ इस तरीका का देखने को मिला था दोस्तों। जनरल की बात करते हैं तो तिहत्तर पॉइंट सेवन थ्री गया था, ओबीसी का सत्तर पॉइंट वन गया था, एससी का तिरसठ पॉइंट थ्री एंड एसटी का साठ पॉइंट सिक्स गया था। देख सकते हैं दशमलव का टू थ्री फोर फाइव यानी फाइव डिजिट तक काउंट किया जाता है दोस्तों, ठीक है। एक सर्विसमैन का चालीस पॉइंट टू गया था एंड ओबीसी का थर्टी पॉइंट जीरो गया था एंड एससी का थर्टी पॉइंट फोर गया था एंड एसटी का थर्टी पॉइंट थ्री गया था। उस वक्त दोस्तों ईडब्ल्यूएस नहीं था, ठीक है। अब जो है आएगा कट ऑफ, जो अब एग्जाम होगा वो ईडब्ल्यूएस भी कैटेगरी एक जो नया ऐड हुआ है उसके तहत भी आएगा, ठीक है। सीएए का जो कि दोस्तों एक्ट अप्रेंटिस का जो गया था जनरल का चालीस पॉइंट जीरो गया था एंड ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री एंड एससी का थर्टी पॉइंट थ्री एंड एसटी का थर्टी टू पॉइंट फाइव एट गया था अजमेर जोन का। ये भी अजमेर जोन है, ये देख लिए हैं। अब आइए हम लोग आरआरबी का कोलकाता जोन का कितना गया था, सभी जोन का मैं एनालिसिस कर रहा हूँ, लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ पे बात करते हैं जनरल का अस्सी पॉइंट फाइव सेवन गया था, ओबीसी का इकहत्तर पॉइंट सेवन गया था, एससी का इकहत्तर पॉइंट सिक्स गया था, एसटी का पचपन पॉइंट सेवन सिक्स गया था, ठीक है। वही बात करते हैं एक्स सर्विसमैन का जनरल का चालीस पॉइंट जीरो गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट वन गया था, एससी का थर्टी पॉइंट जीरो गया था, एसटी का जो है दोस्तों यहाँ पे नहीं गया था, सीट नहीं था, ठीक है। एक्ट अप्रेंटिस वालों के लिए जनरल का चालीस पॉइंट जीरो गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री गया था, एससी का थर्टी वन पॉइंट जीरो और एसटी का भी जो है सीट नहीं था, ठीक है। और आपको पता होगा कि यहाँ पे कट ऑफ बहुत हाई गया था दोस्तों, इसी वजह से इस वर्ष जो है फॉर्म यहाँ पे इस जोन में कम भरा है। कम भराने का रीजन है कट ऑफ हाई गया था, लेकिन ऐसा कुछ नहीं, इस वर्ष जो है कंपटीशन यहाँ ऑन एंड एवरेज ही जाने वाला है, हाई कट ऑफ नहीं जाने वाला है, ठीक है। क्योंकि हम लोग कंपटीशन के जो स्पेशल वीडियो आप लोग को बताए थे उसमें आप लोग को एनालिसिस करवाया जा चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे गुवाहाटी जोन का हम लोग देखने वाले हैं दोस्तों। गुवाहाटी जोन में जनरल का कितना गया था, सतहत्तर पॉइंट जीरो नाइन गया था, ओबीसी का बहत्तर पॉइंट टू गया था, एनएससी का सड़सठ पॉइंट थ्री गया था, एनएसटी का संतावन पॉइंट जीरो गया था। वही अगर एक सर्विसमैन की बात करते हैं तो जनरल का चालीस गया था, ओबीसी का थर्टी गया था, एससी का इकतीस पॉइंट टू गया था, एनएसटी का थर्टी वन पॉइंट फोर गया था। एक्ट अप्रेंटिस वालों को देख सकते हैं आपके सामने सभी है, चालीस जनरल का चालीस पॉइंट फोर गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री गया था, एनएससी का थर्टी पॉइंट थ्री, एनएसटी का थर्टी वन पॉइंट एट गया था। ये आपका है आरआरबी का गुवाहाटी जोन का प्रीवियस कट ऑफ कुछ इस तरह गया था, जो कि स्टूडेंट शॉर्टलिस्ट हुए थे। ये भी गुवाहाटी जोन का ही है दोस्तों, शॉर्टलिस्ट हुए थे पीटी यानी जो कि फिजिकल के लिए। भुवनेश्वर जोन की बात करते हैं दोस्तों, जनरल का तिहत्तर पॉइंट एट सिक्स गया था, ओबीसी का उनहत्तर पॉइंट वन गया था, एंड एससी का साठ पॉइंट एट गया था, एंड एसटी का पचपन पॉइंट एट गया था पीईटी के लिए भुवनेश्वर जोन। एक्स सर्विसमैन वालों की बात करते हैं तो चालीस पॉइंट जीरो गया था जनरल का, ओबीसी का थर्टी पॉइंट फोर गया था, एससी का थर्टी पॉइंट फाइव एंड एसटी का थर्टी फोर पॉइंट थ्री गया था। वही एक्ट अप्रेंटिस वालों की बात करते हैं तो चालीस पॉइंट सेवन गया था आपको जनरल का, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री फोर गया था, एससी का इकतीस पॉइंट फोर सिक्स गया था, एसटी का थर्टी वन पॉइंट फोर सिक्स गया था, आरआरबी का भुवनेश्वर जोन, ठीक है। यहाँ पे भी कट ऑफ कुछ अच्छा ही देखने को मिला था दोस्तों, जो कि ऑन एन एवरेज देखा जाए तो तिहत्तर जो है मैक्सिमम गया था जनरल का यहाँ पे। अब आते हैं आरआरबी का चेन्नई जो चंडीगढ़ जोन, चंडीगढ़ जोन का भी कट ऑफ प्रीवियस हाई गया था, इसी वजह से यहाँ फॉर्म की कम गया है इस वर्ष भी, ठीक है। जनरल की बात करते हैं दोस्तों, जनरल का बात करते हैं तो पचहत्तर पॉइंट जीरो सेवन गया था जनरल का, ओबीसी का अड़सठ पॉइंट फाइव गया था, एससी का चौसठ पॉइंट थ्री एंड एसटी का पचपन पॉइंट वन गया था। एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं तो जनरल का चालीस गया था, ओबीसी का तीस गया था, एससी का तीस गया था, एसटी का थर्टी सिक्स गया था। एक्ट अप्रेंटिस वालों का स्पेशल कोटा जो होता है चालीस गया था जनरल का, ओबीसी का थर्टी एंड एससी का थर्टी एंड एसटी का बत्तीस पॉइंट नाइन फाइव गया था। ये आपका आरआरबी का चंडीगढ़ जोन है। सभी जोन का मैं जो है स्पीड में यहाँ पे दोस्तों एनालिसिस कर रहा हूँ, बस लास्ट तक जरूर देखिएगा। चेन्नई जोन की बात करते हैं, बहुत से स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे प्रीवियस कट ऑफ क्या गया था, ठीक है, वही मैं वीडियो आप लोग को प्रोवाइड करा रहा हूँ दोस्तों। इसी एनालिसिस से आपको पता चल जाएगा इस वर्ष कितना मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि एटलीस्ट मान के चलिए सेवेंटी प्लस हर हाल में ग्रुप डी में लाने की कोशिश कीजिए।
सेवेंटी प्लस लाएगा तो सभी जोन के लिए आप सेफ होंगे। बात करते हैं चेन्नई जोन, तो जनरल का इकहत्तर पॉइंट फाइव थ्री गया था, ओबीसी का अड़सठ point six three and SC का इकसठ पॉइंट फाइव सिक्स एंड एसटी का पचपन पॉइंट थ्री टू गया था। एक सर्विसमैन का चालीस point one general, OBC thirty and SC thirty and ST का थर्टी टू पॉइंट सिक्स गया था। वही बात करते हैं एक्ट अप्रेंटिस जनरल का इकतालीस पॉइंट फाइव एंड ओबीसी का थर्टी एंड एससी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी पॉइंट सेवन गया था आपका चेन्नई जोन का। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों हाईलाइटेड जोन इलाहाबाद, जो कि यहाँ सीट बहुत ही ज़्यादा आता है, इस वर्ष भी बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। और यहाँ पे इस वर्ष तो ग्रुप डी में सबसे ज़्यादा जो है दोस्तों दिल्ली जोन का है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे इलाहाबाद में देखते हैं जनरल का कितना गया, चौहत्तर पॉइंट फाइव गया है, एससी का बासठ पॉइंट नाइन एंड एसटी का पचास एंड ओबीसी का उनहत्तर पॉइंट सेवन यानी सत्तर के लगभग गया था। बात करते हैं एक सर्विसमैन का चालीस गया था जनरल का, एससी का thirty two point five and ST का थर्टी थ्री यानी तैंतीस पॉइंट एट गया था एंड ओबीसी का तीस गया था। एक्ट अप्रेंटिस वालों का जनरल का इकतालीस गया था, एससी का तीस गया था एंड एसटी का thirty six point four and OBC का थर्टी पॉइंट थ्री फोर गया था। अब हम लोग बात करते हैं बेंगलुरु जोन का। बेंगलुरु जोन का दोस्तों यहाँ पे जो कट ऑफ गया था जनरल का, यहाँ पे दोस्तों बेंगलुरु जोन का कट ऑफ कम गया था और इस वर्ष भी कट कम जाने की उम्मीद है, क्योंकि यहाँ पे जो है कंपटीशन भी कम है दोस्तों इस वर्ष भी। बेंगलुरु जोन की बात करते हैं तो बेंगलुरु जोन यहाँ पे हाँ बासठ गया था जनरल का, ओबीसी का छप्पन एंड एससी का उनचास, एसटी का अड़तालीस गया था। एक सर्विसमैन का चालीस गया था जनरल, ओबीसी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी फाइव। एक्ट अप्रेंटिस वालों का दोस्तों जनरल का बयालीस पॉइंट फाइव एंड ओबीसी का थर्टी एंड एससी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी टू पॉइंट टू गया था। इस वर्ष जो है दोस्तों ये सभी जो भोपाल जोन में नहीं, यहाँ पे आपको पता होगा कि जो है आरआरसी का जोन कुछ अलग अलग है, ठीक है। आरआरबी और आरआरसी का जोन जो है दोनों मैच नहीं करेगा, क्योंकि आरआरबी का कुछ अलग अलग जोन है और आरआरसी का कुछ अलग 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 जोन है। और इस वर्ष जो कंडक्ट करवा रही है ग्रुप डी का एग्जाम वो आरआरसी रेलवे रिक्रूटमेंट सेल के तहत करवाया जा रहा है। बात करते हैं भोपाल जोन का, यहाँ पे भी कट ऑफ देखने को एवरेज गया था दोस्तों पचहत्तर गया था जनरल का, ओबीसी का सत्तर पॉइंट सेवन फाइव एस सी का तिरसठ पॉइंट फाइव एंड एस टी का अंठावन पॉइंट सिक्स गया था। एक सर्विसमैन को जनरल का चालीस गया था, ओबीसी का थर्टी एंड एससी का थर्टी एंड एसटी का यह सीट नहीं था यहाँ पर, ठीक है। एक्ट अप्रेंटिस वालों का जनरल का चालीस एंड ओबीसी का थर्टी एंड एसटी का एससी का थर्टी एंड एसटी का थर्टी पॉइंट सेवन गया था। ये आरआरबी का भोपाल जोन है, प्रीवियस कट ऑफ जो है कुछ इस तरीका से गया था। अब हम लोग देखते हैं बिलासपुर जोन का। बिलासपुर जोन का भी कट ऑफ कम गया था दोस्तों। जनरल का बात करते हैं सत्तर पॉइंट टू गया था, ओबीसी का छियासठ गया था, एंड एससी का उनसठ, एसटी का बावन पॉइंट सेवन गया था। एंड एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं चालीस गया था जनरल का, ओबीसी का तीस गया था, एंड एससी का इकतीस एंड एसटी का तीस गया था। रेलवे का एक्ट अप्रेंटिस के लिए कम जाता है दोस्तों, जो कि जनरल का चालीस गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री एंड एससी का थर्टी पॉइंट सेवन एंड एसटी का थर्टी पॉइंट थ्री गया था। कुछ इस तरीका से कटा गया था बिलासपुर जोन का प्रीवियस।
चेन्नई जोन की बात करते हैं दोस्तों, चेन्नई जोन का हम लोग एनालिसिस साथ कर लिए हैं, अगर नहीं किए होंगे तो ये जो है स्क्रीनशॉट देख लीजिएगा, ले लीजिएगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से कट ऑफ चेन्नई जोन का गया था। अब आता है आपके सामने दोस्तों वो है रांची जोन। आरआरसी का रांची जोन का जनरल का जो है देख सकते हैं, रांची जोन का भी कट ऑफ कुछ हाई गया था दोस्तों। जनरल का बात करते हैं छिहत्तर पॉइंट थ्री गया था, ओबीसी का इकहत्तर पॉइंट फोर गया था, एनएससी का बासठ पॉइंट फोर गया था, एनएसटी का अंठावन पॉइंट सिक्स गया था। एक सर्विसमैन की बात करते हैं तो जनरल का चालीस, ओबीसी का थर्टी, एनएससी का थर्टी फोर पॉइंट जीरो गया था, एससी का थर्टी गया था। बात करते हैं एक्ट अप्रेंटिस रेलवे वालों का, तो जनरल का चालीस गया था, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री, एनएससी का थर्टी पॉइंट थ्री, एनएसटी का थर्टी पॉइंट थ्री, कुछ इस तरीका से रांची जोन का भी कट ऑफ दिखने को मिला था। अब आते हैं दोस्तों साउथ का सबसे highlighted zone Secunderabad zone. Secunderabad zone का भी cut off on an average भी यहाँ पे गया था दोस्तों। और बात करते हैं जनरल का उनहत्तर पॉइंट सेवन नाइन गया था, ओबीसी का पैंसठ पॉइंट सिक्स नाइन, एससी का उनसठ पॉइंट नाइन सिक्स, एसटी का छप्पन पॉइंट सिक्स एट, एक्स सर्विसमैन वालों का जनरल का चालीस, ओबीसी का तीस, एससी का तीस पॉइंट थ्री, एसटी का इकतीस गया था। एंड एक्ट अप्रेंटिस रेलवे का जनरल का चालीस पॉइंट फोर, ओबीसी का थर्टी पॉइंट थ्री एंड एससी का थर्टी पॉइंट थ्री एंड एसटी का थर्टी वन पॉइंट नाइन फोर गया था। कुछ इस तरीका से कट ऑफ गया था प्रीवियस एग्जामों का, ठीक है। ग्रुप डी का जो एग्जाम जो दो हज़ार अट्ठारह में जो हुआ था। इस वर्ष दोस्तों एग्जाम जो है आरआरसी के तहत होने वाली है। तो आरआरसी में जो है देख सकते हैं इस वर्ष जो है दोस्तों आरआरसी के तहत जो है central railway Mumbai, north central Allahabad, north western Jaipur, south southern railway Chennai, eastern railway Hajipur, north eastern railway Gorakhpur, south central railway Secunderabad, south western railway Hubli, coast east railway Bhubaneswar, north frontier railway Guwahati, south eastern railway Bilaspur, west central railway Jabalpur, eastern railway Kolkata, north northern railway New Delhi and south eastern railway Kolkata and western railway Mumbai. ये टोटल 16 जोन के तहत दोस्तों इस वर्ष जो है आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम कंडक्ट होने वाली है, ठीक है। प्रीवियस जो हुआ था आरआरबी के तहत हुआ था, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के तहत। इस वर्ष जो है रेलवे रिक्रूटमेंट सेल जो है इस एग्जाम को कंडक्ट करवा रही है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग को इस एनालिसिस से पता चल गया होगा कि कितना जो है जो है मिनिमम तो ऑन एन एवरेज देखा जाए तो सेवेंटी आपको प्लस ही नंबर लाने होंगे सिलेक्शन लेने के लिए आपको, ठीक है, ताकि आपको जो है फाइनल मेरिट भी जो है तैयार हो सके दोस्तों, ताकि आपको 70 प्लस लाने के हर हाल में कोशिश कीजिए अगर रेलवे में सिलेक्शन लेना है तो, क्योंकि दोस्तों कट ऑफ जो है दिन पर दिन हमेशा बढ़ते जाता है, कंपटीशन हाई होते जा रहा है दोस्तों, ठीक है। और वैकेंसी इस, इस वर्ष जो अच्छा खासा बल्क वैकेंसी ग्रुप डी का, तो आप लोग प्रिपरेशन कंटिन्यू करते रहे। जहां तक बात करते हैं एग्जाम का, तो एग्जाम का भी दोस्तों इसी टेंडर ही जो है रेलवे के द्वारा डिसाइड नहीं किया जा गया है अब फाइनल की कौन जो है एजेंसी जो है इसका एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, ठीक है। अभी जो है हाल फिलहाल में भी नोटिस आया था दोस्तों, जो है अभी उसका जो है सिलेक्शन ही हो हो रहा है, ठीक है। और अभी जो है करंट में कोरोना वायरस के चलते भी जो उसका जो है टाल दिया गया दोस्तों, डेट एक्सटेंड कर दिया गया। यानी कहने का मतलब सीधी सी बात हुआ कि रेलवे एनटीपीसी का जो एग्जाम होगा वो पहले होने वाले ग्रुप डी को बाद में होने वाले, क्योंकि दोस्तों ग्रुप डी का जब भी एग्जाम होगा तो अगस्त जो है सितंबर अक्टूबर के बाद ही हो सकता है दोस्तों, क्योंकि आपको अगस्त सितंबर तक तो आपको होने की उम्मीद है आरआरबी का एनटीपीसी एग्जाम, उसके बाद ही ग्रुप डी का एग्जाम होने की पॉसिबिलिटी है। तो आप लोग कंटिन्यू प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि रेलवे एनटीपीसी हो या रेलवे का ग्रुप डी का सिलेबस दोनों का करीब करीब सेम है दोस्तों। तो आप लोग प्रिपरेशन बस कंटिन्यू रखिए, ठीक है। कंटिन्यू प्रिपरेशन रहेगा तो वही आपको सिलेक्शन दिला सकता है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।